Good morning students, आज हम 7th class का lesson 2 चोटा जादुगर समझेंगें चोटा जादुगर पात्र एक चोटा बच्चा है जो की विकट परिस्थितिया आने पर भी अपने जीवें का सफर को रोकता नहीं है और निरंतर प्रियासरत रहता है जिरंतर कोशिश करता रहता है इसके बूरी माँ जो बीमार है उसके पिता जो की देश के लिए सेवा करते हुए जेल पहुँच गए और वै अपनी आजीवी का चलाने के लिए चोटी-चोटे खेल, चोट-चोटे जादू के खेल दिखा रहा है जिसे अपना और अपनी मा का भरनपोशन करता है कार्नीवल का मैदान जहां बीजलें चगमगा रही थी और चारों तरफ हसी गुझ रही थी वहीं एक चोटा सा फवारा था जहां एक चोटा सा लड़का सुपचाप शर्बत पीने वालों को देखा उसके गले में पटे एक रसूत की रस्ती और एक पता उसके जेम में कुछ दाश के पत्ते थी और उसके चहरे पर बहुती गंबीरता का भाव और धहरे की रेखाई थी जिसे देखक देखक उसकी और आकर्शित हुआ जब देखक ने उससे पूछा कि उसने यहां क्या देखा तो चोटे बच्चे चोटे जादुगर था उसने देखा कि मैंने यह सबी कुछ देखा ममा है उससे अच्छा खेल तो मैं भी सिखा सकता हूँ तो उसने पूचा कि इस फर्दिक में क्या है तुम वहां गये थे चोटा जादुगर ने जवाब देखी नहीं मैं वहां नहीं जाए सका क्योंकि वहां जाने का टिकेट लगता है लेकक उसे स्वयां वहां लेकर गया और उसने का कि वहां जाकर क्या करोगे चलो निशाना लगा हैं तो इस ते वह चोटा जादुगर सहमत हुआ और उसने अपना सिर्थ हां में हिला दिया मनुश्यों की बीड से जाड़ी की संध्यावी वहां गर्म हो रहती वह उन दोनों ने शर्पत पीकर निशान लगाने के लिए चल दिये रास्ते में लेकक ने उसके परिवार के वारे में पूछा तुमारे परिवार में कौन-कौन है तो इस पर चोटा जादुगर ने जवाब दिया कि मैं मा और बाबु जी बाबु जी ने आने के लिए मना नहीं किया लेकक ने पूछा उसको जादुगर ने बताया कि उसके बाबु जेल में देश की सेवा करते हुए जेल पहुँचे और मा बीमार है और तुम तमाशा देखने आयो इस पर वह हसा और का मैं तमाशा देखने नहीं तमाशा दिखाने आयो जिससे कुछ पैसे खटे हो और अपनी मा के लिए कुछ आह और कुछ दवाएं ले लो इस तरह कर जवाब सुनकर वह लेकर हद प्रद रहे गया और बोला कि मा चोटा जादुगर बोला कि मैं सच कहता हूँ आबुजे मेरे मा बीमार है इसलिए मैं नहीं गया कहां जेल में जब कुछ लोग खेल तमाशा देखते हैं तो मैं क्यों न मा दिखाकर अपनी मा की दवा कराऊ और अपना पेट भी बन O क्या सुनकर लेकर अपनी की लंबी साँस लिये और निशाना लगाने के लिए चल दिये छोटा जादू कर इतना अच्छा निशाने बास्ता कि उसने रंधी सारे निशाने लगा लिए कोई निशाना उसका खाली ने गया और वहे विज़ाई हुआ उसने सारे खिलोने अपने समीट लिए कुछ जेम में रखे और कुछ उस लेखक के रुमाल में बांग लिए और वहे लेकर चलाई लेकर ने सुच्छा कि बहुत ही तेज है कि तुरन इतनी जल्दी आँख बदलने लेकिन जब वहे बोटनिकल उद्यान में खेल घूम रहा था तो देखा कि एक जूले के उपर से आवाज आई बाबुजी मैं यहां हूँ तो उसने देखा कि उपर छोटा जादूगर बैटा हुआ है एक बार जब वहे घूम रहा था तो देखा कि हाथ में चार खाने की खादी का जोला साफ आदी बाहों का कुर्टा और सेर पर एक सूती रुमा जो लेखक का था वह रसी से बांदा हुआ मस्तानी चाल में जूमता हुआ रहा था लेखक से पूछा क्या आज तमाशा दिखा हूँ लेखक ने मना कर दिया इसके बाद वह उसने दुबारा बोला तो लेखक क्रोध में आ गया लेकिन उससे पूर्वी जो लेखक की श्रीमतीजी थी उन्होंने कहा कि मैं तमाशा श्रीमतीजी ने कहा कि तुम तमाशा दिख लगा वह जो खिलोने जीत के लाया था उन्हें खिलोनों से उसने गुडिया का वेवा कहीं गुड़े का वर काना निकलना कहीं बंदर की खुड़की आजी खेल लेखा जिसे देखकर सभी लोग लोटपोट हो गए हैं लेकर सोचने लगा कि इतनी छोटी उमर में इतना चतु की डोरी के तुकड़े तुकड़े हो जाना और फिक तुरन जुड़ जाना ये सब देखकर सभी लोग बहुत हत्प्रद हो गए ये खेल देखने के बाद जो श्री मतिजी थी उन्होंने उसे एक रुपिया दिया ये रुपिया पाक का छोड़ा जादुगर इतना होगी छोटे जादुगर ने जबाब दिया कि पहले में इससे भर पेट पकॉड़ियां काऊंगा फिर एक सूती कंबल करी दुमाई ये सब सुनकर लेकक का गुसा समाप्त होगा वे नमस्कार करके चला गया और लेकक लोग लता कुछ देखने के लिए निकल गए उस छोट सूरे के अंतियम किरंग पेड़ों की पत्तियों से विदाई ले रहे थी रह रहकर लेकक को उस छोटे जादुगर की याद आ रहे थी सचमुच वे एक जोपड़ी के पास कंबल कंदे पड़ डाले खड़ा था उसने गाड़ी रोकी और पूचत तुम यहां कैसे तो उसने कहा कि अस्पताल वालों ने मेरी मा को निकाल दिया है और जब वो लेकक क्या देखता है कि एक जोपड़ी में एक इस्तिरी चित्रों से लिप्टी हुए कहा प्रही है चोटे जादुगर ने अपना कंबल निकाला और उसके शरीर से चिपटती हुए कहा मा मेरी आखों से आ आसू निकल पड़े बड़े दिन के चुट्टी बीच चली लेकक को अपने ऑफिस पहुंचना था लेकिन कॉलकता से उसका मैं उप गया चलते चलते उसने एक बार फिर बाग देखने के एक्छा प्रकट कि वह लेकक बाग देखने के लिए निकल पड़ा सोच तक कहीं शा मोटा जादोवर एक जगे चादर विच्छाए खेल दिखा रहा था कहीं मौटर गारी कहीं बिल्ली का रूटना कहीं भालू का मनाना और कहीं ब्याकी तयारी जब खेल समाप्त हुआ तो वह तुरंत सारे पैसे बटोर कर जाने लगा जब लेकक वहां पहुंचना और कि कहा कि मेरी घड़ी बहुत ही समीप है तब भी तुम खेल दिखाने चले आए तो लेकक ने क्या का और कुछ कहने में जैसे वे अपमान अनुभाव कर रहा था मतलब उसके परिशानियां उसे खेल दिखाने पर मजबूर कर रही थी चण भर में लेकक को अपनी भूल का एहस पर आस हुआ और उसने उस च्छोट जादुगर के झोले को अपनी गाड़ी में रखा और खुद के गाड़ी में बठार्या कुछ ही समय बे शब्द निकलकर रही है उसका दुर्बल हाथ उठकर गिर पड़ा जादूगर उससे लिपटकर रो रहा था और उस साफ दूप में सारा संसार जैसे जादू का सा खेल नचर आने लगा इस कहानी से शिक्षा हमें यही मिलती है कि हमारे सामने कितनी भी विशाम परिस्तिति आ जाएं कितनी भी दुखा हैं कितनी भी कटनाई हैं हमें हार नहीं माननी हैं और अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए निरंतर ही आगे बढ़ना हैं और सदैव अपनी मां और अपने पिता जुनों नहीं हमें जन्म दिया जीवन दिया उनके लिए ततपर रहना है मां से बढ़कर बिटा जीवन में कोई चीज नहीं है जैसा उस जादूगरने की अपनी मा के लिए मिरंतर प्रियासरत रहा तो हमें भी हमेशा अपनी माबाप का साहथ देना होगा और कभी भी किसी वर्षिती में घबराना नहीं है ठैंक्स